Hello friends, this is me Neha, welcome to my channel literature with Neha. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे G.M.Hopkins की poem The Habit of Perfection को। पोइट का पूरा नाम है जेरार्ड मैनली हॉपकिंस, लेकिन ये G.M.Hopkins के नाम से ही जाने जाते हैं। पोइट ने ये पोएम 1866 में लिखी थी, जब वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाई ही कर रहे थे। इस पोएम का ओरिजिनल टाइटल है द काइंड बेट्रोथल। ये पॉइंट नोटेबल है, इसे आप रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट या क्रिटिकल एप्रिसिएशन में मेंशन कर सकते हैं। अब आते हैं पोएम की थीम पर। तो इस पोएम में पोइट G.M.Hopkins ने खुद अपनी फीलिंग्स शेयर की हैं। पोइट चाहता है कि वो अपनी बची हुई लाइफ में रिलीजियस बन के रहे और केवल जीसस क्राइस्ट की वर्शिप करे, और वो चाहता है कि अब वो पोइट्रीज लिखना बंद कर दे, क्योंकि पोइट्रीज उसकी रिलीजियस लाइफ में बाधा बनेंगी। और इसके बाद सच में पोइट ने अगले सात सालों तक कोई भी पोएम नहीं लिखी थी, लेकिन बाद में उन्होंने फिर से लिखना शुरू कर दिया था। और वो चाहता है कि उसके आंखें कुछ भी गलत ना देखें, उसके होठों से कोई भी आवाज़ ना निकले, और वो केवल साइलेंस को ही सुनना चाहता है, उसे ही फील करना चाहता है। इसके अलावा कोई और आवाज़ या म्यूज़िक उसे नहीं सुनना। तो ये था इस पोएम का बैकग्राउंड और थीम। अब आते हैं पोएम के टेक्स्ट पर। इलेक्टेड साइलेंस। इलेक्टेड साइलेंस का मतलब है चूजन साइलेंस, मतलब वो शांति जो पोइट ने अपने लिए खुद चुनी है, मतलब एटर्नल साइलेंस जिसका आनंद पोइट लेना चाहता है रिलीजियस बनके। Sing to me and beat upon my hurled ear. यहाँ पर पोइट ने म्यूज़िक को पर्सनिफाई किया है, मतलब यहाँ पोइट ने म्यूज़िक को एक जीता जागता इंसान मानते हुए एड्रेस किया है। पोइट म्यूज़िक से कहता है कि म्यूज़िक तुम मेरे लिए कोई ऐसी बीट या ट्यून गाओ जो मेरे कान के अंदर वाले हिस्से तक तो पहुँच जाए, लेकिन उसकी आवाज़ मुझे सुनाई ना दे। Pipe me to pastures still. Pastures still का मतलब है शांत पास्चर्स। नॉर्मली जब शेपर्ड्स पास्चर्स में जानवरों को चराने के लिए जाते हैं तो वो अपना काम करने के साथ-साथ सिंगिंग भी करते हैं, लेकिन पोइट वैसी ट्यून्स नहीं सुनना चाहता है, इसलिए वो म्यूज़िक से कहता है कि म्यूज़िक कि म्यूज़िक तुम मेरे लिए कोई ऐसी ट्यून या गाना प्ले करो जो शांत पास्चर्स में सुनाई देता हो। ये दोनों लाइंस मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। तो पोइट म्यूज़िक से कहता है कि म्यूज़िक तुम मेरे लिए कोई ऐसी बीट या ऐसी ट्यून तुम मुझे सुनाओ जो मेरे कान के अंदर तक तो पहुँच जाए, लेकिन उसकी आवाज़ मुझे सुनाई ना दे।
और ऐसी कोई ट्यून तुम मेरे लिए प्ले करो जो शांत पास्चर्स में भी सुनाई देती हो। तो बेसिकली यहाँ पर पोइट थोड़ा रिलीजियस स्टिक बन के बात कर रहा है, बाकी ऐसा कोई म्यूज़िक होता नहीं है जिसमें आवाज़ ना हो। आगे पोइट कहता है and be the music that I care to hear, कि मैं वही म्यूज़िक सुनना चाहता हूँ जो मुझे सुनना पसंद है, जिसकी मुझे केयर है। Shape nothing lips be lovely dumb, मतलब अब पोइट चाहता है कि उसके लिप्स की कोई भी शेप ना बने, मतलब उसके होठों से अब कोई भी आवाज़ ना निकले। बी लवली डम्ब। पोइट का मानना है कि उसके होठ ज़्यादा अच्छे तभी लगेंगे जब वो हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। It is the shut the curfew sent. Poet चाहता है कि जिस तरह से एक कर्फ्यू में पूरी तरीके से शांति हो जाती है, ठीक उसी तरीके से उसके होठ भी हमेशा के लिए बंद हो जाएं, शट हो जाएं। From there were all surrenders come which only makes you eloquent. Eloquent का मतलब है प्लेजर ऑफ स्पीकिंग। पोइट चाहता है कि उसके लिप्स प्लेजर ऑफ स्पीकिंग के आगे सरेंडर कर दे, मतलब पोइट चाहता है कि उसके होठों से अब कभी भी कोई भी आवाज़ ना निकले और वो हमेशा शांत रहे और केवल जीसस क्राइस्ट की वर्शिप करता रहे। नेक्स्ट स्टेंजा है be shelled eyes with double dark. अब पोइट अपनी आंखों की बात कर रहा है। यहाँ पर डबल डार्क का मतलब है वो ब्यूटीफुल साइट्स जो हम देखना पसंद करते हैं, और शेल्ड का मतलब है बंद होना। अब पोइट चाहता है कि उसकी आंखें दुनिया की अलग-अलग ब्यूटीफुल साइट्स को देखना बंद कर दें। And find the uncreated light, और उसकी आंखें केवल गॉड की क्रिएटिव लाइट और नॉलेज की ही सर्च करें। This ruck and reel which you remark coils keeps and teases simple sight. इस लाइन का मतलब है कि ऐसी ब्यूटीफुल साइट्स तो केवल हमें कंफ्यूज करने के लिए होती हैं। ऐसी ब्यूटीफुल साइट्स को हम देखते हैं और इन्हें हमेशा देखते रहना चाहते हैं, और जो सिंपल साइट्स हम देखते हैं वो हमें पसंद नहीं आती हैं, बल्कि हम उनसे टीज होते हैं। तो बेसिकली पोइट कहना चाहता है कि उसकी आंखें बंद हो जाएं और अच्छा बुरा कुछ भी ना देख सके। Palate the hutch of tasty lust. यहाँ पर पैलेट का मतलब है फूड का टेस्ट, हच का मतलब है वो जगह जहाँ फूड स्टोर किया जाता है, और टेस्टी लस्ट का मतलब है टेस्टी टेस्टी फूड खाने की डिज़ायर्स। अब इस स्टेंजा में पोइट अपने माउथ के लिए बात कर रहा है। पोइट कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मेरा माउथ अब टेस्टी टेस्टी खाना खाने की डिज़ायर्स ना रखे, क्योंकि अब मैं रिलीजियस बनने वाला हूँ और एक रिलीजियस और सिंपल लाइफ अब से मैं जीने वाला हूँ। Desire not to be rinsed with wine, कि मेरा मुंह अब ये डिज़ायर ना रखे कि उसे खाने के साथ वाइन मिलेगी, क्योंकि अब ऐसा नहीं होगा।
The can must be so sweet the crust. यहाँ पर कैन का मतलब है पानी का वेसल या बर्तन और क्रस्ट का मतलब है सूखी रोटी। पोइट कहता है कि मेरे लिए अब अच्छा यही होगा कि मैं केवल सूखी रोटी खाऊं, वो भी पानी के साथ। So fresh that come in fast divine. या फिर मैं फास्ट रखूं ताकि मैं गॉड को प्लीज़ कर सकूं, खुश कर सकूं। Nostrils your careless breath that spend. अब पोइट यहाँ पर अपने नोस्ट्रिल्स की बात कर रहा है। नोस्ट्रिल्स का मतलब है नाक के अंदर का वो पार्ट जिससे हम स्मेल करते हैं। पोइट कहता है कि मेरे नोस्ट्रिल्स ने अपना अब तक का टाइम केयरलेसली कुछ भी ब्रीथ करने में बिताया है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। Upon the stair and keep of pride what relish shall the censers send along the sanctuary side. पहले नीचे वाली लाइन का मतलब समझो। पोइट कहता है कि मेरे नोस्ट्रिल्स को चर्च में जो अगरबत्ती जलती है उन अगरबत्तियों की स्मेल में ही प्लेजर मिलना चाहिए, ना कि उस स्मेल में, उन परफ्यूम्स में जो कि रिच या प्राउड लेडीज़ लगाती हैं। यहाँ पर स्टिर का मतलब है परफ्यूम, सेंसर्स का मतलब है अगरबत्ती और सेंचुरी का मतलब है church. O feel of primrose hands. अब पोइट इस स्टैंजा में अपने हाथों और पैरों के लिए बात कर रहा है कि मेरे हाथों को हमेशा सॉफ्ट टच की ही तलाश होती है। O feet that want the yield of pulsy sward. Pulsy sward का मतलब है वो ज़मीन जहाँ वेलवेटी सॉफ्ट ग्रास उगी हुई होती है। पोइट कहता है कि मेरे पैर चाहते हैं कि वो हमेशा वेलवेटी सॉफ्ट ग्रास पर ही चलते रहें, कभी भी वो किसी हार्ड लैंड पर ना चले। तो बेसिकली पोइट का यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि नॉर्मली हमारे हाथ और पाँव सॉफ्ट टच की ही तलाश करते हैं, लेकिन अब मुझे रिलीजियस बनना है तो मेरे हाथ और पाँव को अब उन सॉफ्ट टच की तलाश नहीं होनी चाहिए। But you shall walk the golden street. लेकिन अब मेरे पैर केवल गोल्डन स्ट्रीट तक चलकर जाएँगे, वो स्ट्रीट जो चर्च तक जाती है। And you unhouse and house the Lord, कि चाहते हुए या ना चाहते हुए, लेकिन अब मेरे पैर केवल लॉर्ड यानी जीसस क्राइस्ट के घर तक ही जाएँगे। मतलब मैं चाहता हूँ कि अब मैं केवल चर्च तक चलकर जाऊँ और किसी और मेरे पैर किसी भी सॉफ्ट टच की तलाश अब ना करें। And poverty be thou the bride. Poet कहता है कि मेरी शादी किसी यंग मेडन के साथ नहीं होगी, जबकि मेरी ब्राइड होगी पॉवर्टी, मतलब गरीबी।
And now the marriage feast begun, कि मेरी शादी की फीस्ट अब शुरू हो चुकी है। यहाँ पोइट का कहने का मतलब है कि अब मैं जब रिलीजियस लाइफ जीने जा रहा हूँ तो मैं केवल जीसस क्राइस्ट की वर्शिप करना चाहता हूँ, तब मैं सिंपल लाइफ जीऊँगा और, और गरीबी की लाइफ जीऊँगा। And lily coloured clothes provide, your spouse not laboured at nor spun, कि हर हस्बैंड को अपनी वाइफ को कलरफुल क्लोथ्स में ही देखना पसंद होता है, लेकिन मेरी जो ब्राइड होगी मतलब पोवर्टी, वो कलरफुल कपड़ों में नहीं होगी, लेकिन फिर भी वो मुझे लिली के फील्ड की तरह प्लेजरसम और आनंद देने वाली लगेगी। बेसिकली पोइट कहना चाहता है कि अब जब मैं रिलीजियस लाइफ जीऊँगा तो मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ के कलरफुल कपड़े नहीं होंगे जो हर व्यक्ति को पसंद होते हैं, लेकिन क्योंकि मैं अपनी इच्छा से रिलीजियस बनना चाहता हूँ तो मैं सिंपल कपड़ों में भी खुश रहूँगा। तो इसी के साथ ही हमारी आज की पोएम है The Habit of Perfection complete होती है। उम्मीद है पोएम आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।